Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और मैं आज फिर से एक कार्ड्स रीडिंग लेकर आई हूँ आप सभी के लिए। और इस रीडिंग का जो टॉपिक होने वाला है वो है यू वर्सेस देम। तो आप और आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज को चेक करेंगे अभी हम यहाँ पर। और ये वाला डेक है हमारे व्यूअर्स के लिए और ये उनके पर्सन के लिए है। तो पहले हम अपने व्यूअर्स के निकालेंगे कार्ड्स कि हमारे व्यूअर्स की अभी करंट एनर्जी क्या चल रही है। तो प्रे करती हूँ गॉड से, thank you God, thank you angels, thank you universe, thank you so much, thank you so much मेरे सभी असेंडेड मास्टर्स। प्लीज़ मुझे बताएँ कि मेरे व्यूअर्स की करंट एनर्जी क्या है अभी। Please God, please angels, please universe, please बताएँ कि हमारे जो भी व्यूअर्स हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं उनकी अभी करंट एनर्जी क्या है, प्लीज़ बताएँ। Thank you, thank you. Bottom of deck है एक्सपीरियंसिंग। तो डियर फ्रेंड्स, सबसे पहला जो कार्ड है वो है एग्जॉशन का नंबर नाइन। और नंबर नाइन यहाँ पर जो होता है वो कर्मा का होता है। तो ये कार्ड बता रहा है कि आप अभी अपने ही मन के सवाल जवाबों में उलझे हुए हैं। आपके मन में अभी बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, चीज़ें आपको सही नहीं लग रही हैं, कहीं ना कहीं आप खुद को अंदर से बहुत लो फील कर रहे हैं, आपकी एनर्जी बहुत डाउन है। अपने आप को आप एक तरीके से बिल्कुल ही ऐसा महसूस कर रहे हैं कि जैसे आपकी कोई भी विश पूरी नहीं हो रही है, आप पूरी तरह से डाउन हो चुके हैं, एनर्जी ख़त्म हो चुकी है बॉडी से। आपके विचार आपको स्वस्थ नहीं होने दे रहे हैं, या यूँ कहें कि आपके विचार आपको बहुत ज़्यादा जकड़ के रखे हुए हैं। आप अपने ही विचारों में उलझे हुए हैं। आपको लग रहा है कि सब कुछ हाथों से छूट चुका है, सब ख़त्म हो चुका है, चीज़ें वैसी नहीं हो रही हैं जैसी आप चाह रहे हैं। और इन सब बातों से लेकर आप बहुत दुखी हैं, बहुत टेंशन में हैं। ट्वेंटी फोर सेवन आप कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, आपके माइंड में कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, लेकिन जो भी चलता है वो मोस्ट ऑफ नेगेटिव ही चलता है। तो ये है पहला कार्ड एग्जॉशन का।
अगला जो कार्ड है द आउटसाइडर नंबर फाइव, आपके अंदर चेंज आ रहा है। आपको बेशक मालूम नहीं पड़ रहा है कि ये क्या है क्या नहीं है। हो सकता है कि आपको कुछ चीज़ें नहीं एहसास हो पा रही हों, लेकिन आपके अंदर सोल लेवल पर कहीं ना कहीं चेंज हो रहा है, आप चेंज हो रहे हैं, बदल रहे हैं। दूसरा जो मैसेज है वो ये है कि आप देखिए, ये चेन है जो ये इसमें जो ताला पड़ा हुआ है, लॉक पड़ा है, इसकी लॉक ये ओपन है, लॉक खुला हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये लगता है कि आपने अपने आसपास जो बाउंड्रीज सेट कर रखी हैं, आप जो देखते चले आ रहे हैं पुराने टाइम से, आपको लगता है कि वो चीज़ें सही हैं और आप चाहें तो इस लॉक को खोलकर बाहर निकल सकते हैं। आप अपने आप को बाउंडेड फील कर रहे हैं, अपने आप को बहुत ज़्यादा जकड़ा हुआ फील कर रहे हैं। आप सोच रहे हैं कि ये जो परेशानियां हैं मैं इनसे नहीं निकल पा रहा हूं या नहीं निकल पाऊंगी, लेकिन यूनिवर्स आपको बता रही है कि ये लॉक खुला हुआ है और इसकी चाबी आपके हाथ में है। आपको खुद से ही इस चेन को तोड़कर निकलना होगा आगे, ऐसा यहाँ पर मैसेज है। और हमारे व्यूअर्स जो हैं उनकी मना स्थिति अभी यही बनी हुई है। अगला है टर्निंग इन। तो आपके अंदर जो शैडो साइड है, आपके अंदर जो भी निगेटिविटी है वो आपको रिलीज़ करनी है। आपके अंदर शायद ये डर है कि कोई पर्सन, खास स्पेसिफिक पर्सन वो आपको छोड़ देगा। आपके अंदर ये डर है कि समाज क्या कहेगा। आपके अंदर ये डर है कि लोग मेरे बारे में बुरा बोलेंगे तो मुझे बुरा फील होगा। आपकी बहुत कुछ चीज़ें लोगों पर डिपेंड करती हैं कि लोग आपके बारे में क्या बोलते हैं, लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है डियर फ्रेंड्स। लोगों की, अगर लोगों के हिसाब से आप चलेंगे, लोगों के हिसाब से आप जीना चाहेंगे अपनी लाइफ को, तो आप कभी भी सुखी नहीं रह पाएंगे। तो किसी को भी प्लीज़ करना या लोगों को प्लीज़ करना छोड़ दीजिए कि लोग आपके बारे में अच्छा सोचें, अच्छा कहें, इसलिए उनको खुश करना है, उनको हैप्पी रखना है। नहीं, ऐसा नहीं करना है। आपको अपने लिए जीना है, अपनी खुशी के लिए जीना है। और इन सब चीज़ों से निजात पाने के लिए आपको टर्निंग इन करना है, मतलब आपको अपनी अंतरात्मा से जुड़ना है, आपको कुछ समय एकांत में व्यतीत करना है। अपने आप को नेचर से कनेक्ट करिए, अपने आप को ग्रीनरी से कनेक्ट करिए, थोड़ा टाइम अकेले स्पेंड करिए। हो सके तो सुबह मॉर्निंग में जब सनराइज़ होता है तो आप थोड़ा सा अपने आप को सनराइज़ में बिताएं, अपना टाइम थोड़ा सा सनराइज़ को दें, मतलब सूर्य की किरणें अपनी बॉडी पर पड़ने दें। और लोगों को खुश करने की चाहत छोड़ दीजिए, वो जैसे भी हैं उनको उनके हाल पे छोड़िए। पहले अपना ट्रीटमेंट करिए, अपने आप को खुश करिए। जब आप अंदर से खुश होंगे तो बाहर भी सब खुशियां ही खुशियां होंगी।
अगला है एडवेंचर। जब आप अंदर टर्निंग इन, बहुत से व्यूअर्स यहाँ पर ऐसे भी हैं जो अपने आप से जुड़ रहे हैं, अपनी अंतरात्मा से जुड़ रहे हैं। हो सकता है कि हमारे बहुत से व्यूअर्स मेडिटेशन कर रहे हों या योगा कर रहे हों या ध्यान वगैरह कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर वो कर रहे हैं जिससे वो अपने आप से जुड़ रहे हैं और इस जुड़ने के बाद उनको गॉड का रियलाइजेशन हो रहा है, उनको ये एहसास हो रहा है कि यूनिवर्स और गॉड उनकी हेल्प कर रहे हैं, उनके साथ हैं, क्योंकि आपको एक नया एडवेंचर मिल रहा है और ये आपको अपने अंदर ही प्रतीत हो रहा है। ये जो सतरंगी प्रकाश दिख रहा है ये आपके अंदर से है। तो आप जितना ज़्यादा अपने अंतरात्मा से जुड़ेंगे आप उतना हैप्पी रहेंगे। अंतर से जितना आप खुश रहेंगे उतना ही बाहर की दुनिया में भी आपके लिए खुशियाँ आएंगी। तो आपको अभी अपने आप से जुड़ने की ज़रूरत है और बहुत से व्यूअर्स हमारे ऐसा कर भी रहे हैं कि वो कोशिश कर रहे हैं खुद को खुश रखने की, खुद को फोकस करने की। अगला है कॉम्प्रोमाइज़। तो यहाँ पर हमारे बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो कॉम्प्रोमाइज़ करने को रेडी हैं उनके पार्टनर के साथ। वो पार्टनर चाहे उनको कैसे भी रखे वो रेडी हैं। लेकिन डियर फ्रेंड्स, आपको एक बात ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि आपकी भी वैल्यू है, आपकी भी खुशियाँ हैं, आपकी भी इच्छा है और कंप्रोमाइज़ उतना ही करिएगा जितना कि आपके रिश्ते बैलेंस में रहें। अगर ऐसा लग रहा है कि एक ज़्यादा कर रहा है और एक बिल्कुल नहीं, तो थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है आपको, संभल जाइए। और नंबर सिक्स ये वीनस का नंबर है, तो कुछ व्यूअर्स के लिए ये भी मैसेज आ रहा है कि आपके पार्टनर, हो सकता है कि अभी आप लोग थोड़े से मनमुटाव में हैं, आपके पार्टनर से आपकी बातचीत नहीं हो रही है, लेकिन बहुत जल्द वो आपको रिकन्सिलिएशन करेंगे, आपसे अपॉलोजी करेंगे और आकर आपसे सॉरी बोलेंगे। अगला है नंबर एट ट्रैवलिंग। और नंबर एट शनि की दिशा को भी बताता है कि मतलब शनि से रिप्रेजेंट करता है नंबर एट, तो आपकी लाइफ में अबंडेंस आने वाला है। और ये सॉरी थोड़ा सा कैमरा ब्लर हो गया था। और ये अबंडेंस ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ पैसे को लेकर ही हो, हो सकता है कि आप मेंटल लेवल पर इतना ज़्यादा ग्रो कर जाएं कि आपको अपने और यूनिवर्स के बीच की जो भी कम्युनिकेशन है वो बहुत अच्छे से समझ में आने लगे। आप, आपके अंदर एक जो ये सन दिख रहा है, आपके अंदर जो एक विजडम आ रही है, उस विजडम के ज़रिए आप समझ पाएँ कि आपको यूनिवर्स क्या मैसेज दे रही है और आप आगे से आगे क्या करना चाहते हैं। यूनिवर्स के अकॉर्डिंग हो सकता है कि आप अपने आप को ढाल रहे हो या फिर आप इतना ज़्यादा उनके मैसेजेस को ग्रैब कर रहे हो कि आपको ये लग रहा हो कि हाँ यूनिवर्स मुझसे कम्युनिकेट कर रही है। तो इस तरीके से आप अगर यूनिवर्स के इशारे पर चलेंगे, उससे कम्युनिकेट करते हुए चलेंगे, तो आपकी जो जीवन यात्रा है वो बहुत इजी हो जाएगी और आपको वो सब मिलेगा जो आप सचमुच में डिज़र्व करते हैं।
ये थी हमारे व्यूअर्स की रीडिंग। और अब देख लेते हैं कि सॉरी बॉटम ऑफ डेक बताना रह गया था मुझे, एक्सपीरियंसिंग नंबर थ्री। तो अब अभी आपको माइंड, बॉडी और सोल को एक रिदम में लाना ज़रूरी है, क्योंकि आपका मन कहीं है, आपकी बॉडी कहीं है, आपकी सोल कहीं है। तो अभी आप थोड़े से कॉन्फ्लिक्ट में हैं और आप अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको अपने आप पर वर्क करना है डियर फ्रेंड्स, अपने आप पर ध्यान देना है, तभी चीज़ें आपके फेवर में वर्क करेंगी। अपने माइंड, बॉडी और सोल को अलाइनमेंट में लेकर आइए और हैप्पीनेस का वही एक मूल मंत्र है। अब मैं देख लेती हूँ कि आपके पर्सन जो भी हैं, जहाँ भी हैं, उनके साथ क्या हो रहा है, क्या फील कर रहे हैं, उनकी करंट एनर्जी अभी क्या है। Please God, please angels, please divine बताएँ हमारे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पर्सन की अभी करंट एनर्जी क्या है हमारे व्यूअर्स के लिए। Thank you. Please बताएँ हमारे जो भी व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है अभी। Thank you, thank you God, thank you angels, thank you universe, thank you. Please बताएँ। Bottom of deck, four of cups, दो कार्ड। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे पहला कार्ड निकल कर आया है वो द डेविल का। आपके पर्सन, आपको ऐसा लग रहा है कि अगर आप कॉन्फ्लिक्ट में फंसे हुए हैं तो आपके पर्सन खुश हैं, वो नहीं चाहते हैं कि आपके साथ मैटर सुलझे या आपके साथ सारी चीज़ें सही हों, रिकन्सिलिएशन हो, आपकी बात हो, लेकिन ऐसा नहीं है डियर फ्रेंड्स। जितना आप यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट में हैं उतने ही आपके पर्सन भी दुखी हैं, वो भी उसी तरीके से आपको पाना चाहते हैं जिस तरीके से आप उनको पाना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं ये बात वो आपसे कह रहे हैं, उनकी सोल कह रही है कि मेरी इस बात को समझो, मैं भी तुम्हारे साथ उतना ही आना चाहता हूँ लाइफ में आगे जितना कि तुम चाहती हो मेरे साथ रहना। अगला है जस्टिस। तो आपके पर्सन आपको जस्टिस ज़रूर से देना चाहते हैं, क्योंकि उनको ये रियलाइज़ है अच्छी तरह से कि उन्होंने आपके साथ गलत किया है, आपने उनके लिए बहुत कुछ किया है, उनको बहुत चाहा है दिल से, और आप उनके लिए हमेशा प्रे करते हो और आप उनकी खुशी के लिए कुछ भी करने को रेडी होते हो। तो वो आपको जस्टिस देना चाहते हैं, वो आपको कुछ ऐसा सॉलिड कमिटमेंट देना चाहते हैं जिसकी आप हकदार हो।
अगला है एस ऑफ कप्स का। तो बहुत से व्यूअर्स के लिए खुशखबरी है कि आपके पर्सन का हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है और वो अपना प्यार का कप, अपना लव आपको ऑफर करना चाहते हैं। हो सकता है कि कुछ व्यूअर्स के लिए अभी उनका मैसेज आने वाला हो, कुछ के लिए दो दिन लग जाएं, कुछ के लिए चार दिन लग जाएं। ऐसा हो सकता है कि मैसेज उनका आने वाला हो, वो आपको अपने दिल का हाल बताएं। एंड डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं ये भी बताना चाहूँगी आपको कि जो साइन हैं वो हैं Gemini, Libra, Aquarius and Taurus, Virgo, Capricorn और Libra, Gemini, Aquarius, Aries, Leo and Sagittarius, Aries, sorry, Aries, Leo and Sagittarius. अगला कार्ड है थ्री ऑफ सॉर्ड्स का। तो आपके पर्सन थर्ड पार्टी की वजह से बहुत ज़्यादा दुखी हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। एक तरफ आप हैं, एक तरफ वो हैं और एक तरफ थर्ड पार्टी है। और ये थर्ड पार्टी उनकी फैमिली भी हो सकती है, उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, उनका फाइनेंसेस हो सकता है, उनकी स्टडी हो सकती है, उनकी जॉब हो सकती है या उनकी पत्नी हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। आप अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। तो हो सकता है कि आपके पर्सन अभी बहुत ज़्यादा पेन में हैं, बहुत दर्द में हैं, उनको अपनी लाइफ में एकदम से वीरानापन लग रहा है, उनको लगता है कि लाइफ में कोई हैप्पीनेस नहीं है, खुशियाँ नहीं हैं आपके बिना, ऐसी उनकी थिंकिंग चल रही है अभी। सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, वो आपके पर्सन आपके साथ रहना चाहते हैं, आपके साथ जीवन यापन करना चाहते हैं, लाइफ गुजारना चाहते हैं और आपको लेकर कहीं दूर चले जाना चाहते हैं, किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर कोई भी आपको, आपके पर्सन को डिस्टर्ब ना कर सके, उनको परेशान ना कर सके, क्योंकि उन्होंने अपने पास्ट लाइफ में बहुत कार्मिक रिलेशनशिप के साथ डील किया है और कार्मिक पार्टनर्स को या उनकी फैमिली हो, सबको बैलेंस करते हुए, खुश करते हुए वो अपनी एनर्जी बिल्कुल खो चुके हैं, डाउन हो चुके हैं, क्योंकि वो हमेशा दूसरों के लिए जिए हैं, दूसरों को खुश करने के लिए जिए हैं। अब उनको ये लगता है कि मेरी अपनी खुशी कहाँ है, तो वो अपनी खुशी के लिए भी जीना चाहते हैं, क्योंकि अब उनको ये लगता है कि उनकी सोल उनसे कुछ मांग रही है और अगर उन्होंने अपनी सोल को नहीं दिया तो ये लाइफ उनके लिए बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाएगी, ऐसा वो सोच रहे हैं। अगला है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो आपके पर्सन की नज़र में आप उनकी क्वीन ऑफ पेंटिकल्स हो, आप बहुत खूबसूरत हो, आप बहुत नर्चर हो, आप बहुत काइंड हो, आपके बिना उनको अपनी लाइफ अधूरी लगती है। और जैसे आप उनके बारे में सोच रहे हैं कि वो आपके बिना खुश हैं, वैसे ही वो आपके बारे में सोच रहे हैं कि आप अपने वर्क पर काम, अपने जॉब पर वर्क कर रही हो, आप अपने फाइनेंसेस पर वर्क कर रही हो, आप अपनी लाइफ में ग्रो कर रही हो, आगे बढ़ रही हो और वो आपको बहुत ब्यूटीफुल देख रहे हैं। उनको लग रहा है कि आपके अंदर वो स्ट्रेंथ है, वो पावर है, वो करेज है कि आप कुछ भी चीज़ पा सकती हो। तो ये आपके पर्सन की अभी करंट फीलिंग चल रही है आपके लिए। और बॉटम ऑफ डेक है फोर ऑफ कप्स का, तो आपके पर्सन आपके बिना बहुत दुखी हैं। वो किसी ना किसी तरीके से आपको पाना चाहते हैं अपनी लाइफ में, वो खुशियाँ वापस पाना चाहते हैं जो वो आपके साथ सपने देखते हैं, अबंडेंस देखते हैं आपके साथ, अपनी ज़िंदगी का पूरा माहौल देखते हैं रंग बिरंगा कि वो आपके साथ रहेंगे, आपके साथ फैमिली ग्रो करेगी और फैमिली ट्री जो उनका एक बनना है अभी वो कंप्लीट होगा। तो उस चीज़ के लिए वो फोकस कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। बट कभी तो पॉजिटिव होते हैं, लगता है कि सब चीज़ें सही हो जाएंगी, और कभी फिर वो नेगेटिव हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं। उनको लगता है कि शायद चीज़ें उनके मन मुताबिक नहीं हो पा रही हैं, या फिर फैमिली वाले या घर वाले या फिर समाज की कुछ ऐसी कुरीतियां हैं जो उनको आपसे मिलने नहीं देंगी। हो सकता है कि आप लोगों में एज डिफरेंस हो, हो सकता है कि आप लोगों में कास्ट इश्यूज हो, हो सकता है कि आप लोगों में कुछ और प्रॉब्लम्स हो, समाज का आप किसी ऐसे रिश्ते में हो जो समाज की नज़रों में अच्छा नहीं हो या समाज वाले उसके ऊपर उंगलियां उठा सकते हो। तो ये चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। और फोर ऑफ पेंटिकल्स, तो आपके पर्सन आपको अपने सीने से लगा के रखना चाहते हैं, वर्क करना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप पे आगे बढ़ाना चाहते हैं, ग्रूम करना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं अपने ही कॉन्फ्लिक्ट में दोनों के दोनों उलझे हुए हैं। तो आपको मैनिफेस्ट करने की ज़रूरत है, अपने रिश्ते पे वर्क करने की ज़रूरत है और जितना हो सके उतना पॉजिटिव होने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा आप पॉजिटिव होते जाएंगे, आपके मार्ग के जो जो भी ऑब्स्टिकल्स हैं वो अपने आप से धीरे धीरे दूर होते जाएंगे। तो डियर फ्रेंड्स, ये रीडिंग थी you versus them कि आप दोनों क्या फील कर रहे हैं। तो I hope कि रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई हो और ये generalreading है डियर फ्रेंड्स, तो कुछ लोगों से रेजोनेट नहीं कर सकती है। अगर नहीं कर रही है तो अपना मन ख़राब मत करिएगा, हम नेक्स्ट रीडिंग देखेंगे या फिर किसी और की भी रीडिंग देख सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अगर आपसे ये रेजोनेट होती है तो लाइक करिएगा वीडियो को, और अगर आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं वीडियोस, तो प्लीज़ शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much for watching.